गर्भ में था सीखा मैंने चक्रव्यूह को तोड़ना, क्षत्रियों का वंश था ना सीखा रथ को मोड़ना। सोलह वर्ष की आयु में रण में था आया, यूं ही नहीं अभिमन्यु था सर्वश्रेष्ठ कहलाया। भेदता चला गया मैं चक्रव्यूह के द्वार को, भेदता चला गया मैं चक्रव्यूह के द्वार को। नियति कठोर थी जो पिता मुझसे दूर थे, सारथी मेरे पिता के स्वयं भगवान थे। जानते वो सब जो इस युद्ध के परिणाम थे। गर्भ में था सीखा मैंने चक्रव्यूह को तोड़ना, क्षत्रियों का वंश था ना सीखा रथ को मोड़ना। युद्ध शुरू होने वाला था। पाण्डवों की सेना के सभी लोग कृष्ण को बहुत मानते थे। सभी बारी बारी से आशीर्वाद ले रहे थे। कृष्ण भी सबको आशीर्वाद दे रहे थे। विजयी भाव। द्रौपदी ने अभिमन्यु से कहा, जाओ तुम भी आशीर्वाद लो। कृष्ण ने आशीर्वाद दिया, यशस्वी भव। द्रौपदी ताड़ गई। पूछा कि अभिमन्यु को आपने विजयी होने का आशीर्वाद क्यों नहीं दिया? जरूर दाल में कुछ काला है। कृष्ण ने बस इतना बताया, आवश्यक यह नहीं है कि आप विजय प्राप्त करें, आवश्यक है कि आप लड़ें। काल उन्हें याद नहीं रखता जो विजय प्राप्त करते हैं या जो अजेय रहते हैं। काल उन्हें याद रखता है जो अपने संकल्पों पर कर्म करते हैं, और ऐसे लोगों का यश काल कालांतर तक गाया जाता है। मैंने तुम्हारे पुत्र को यशस्वी होने का आशीर्वाद दिया है। अभिमन्यु इस ब्रह्मांड के अंत तक अमर रहेगा, उसकी यश की गाथाएं गाई जाएंगी। महाभारत को वैसे तो धर्म युद्ध कहा जाता है, लेकिन महाभारत पूर्ण रूप से धर्म युद्ध न होकर कर्म युद्ध भी था। यही कारण है कि महाभारत को लेकर अभी भी बहुत सारी ऐसी बातें हैं और बहुत सारे ऐसे सवाल हैं जिनके बारे में हम लोग जानना चाहते हैं। उन्हीं में से एक रहस्य है कि भगवान कृष्ण ने ईश्वर होते हुए भी अर्जुन के होनहार पुत्र अभिमन्यु की रक्षा क्यों नहीं की। नमस्कार दोस्तों, मैं फिर हाजिर हूँ आपकी दोस्त साधना शर्मा खुशियों की एक नई कहानी के साथ। आज की कहानी है क्यों नहीं कि श्री कृष्ण ने अभिमन्यु की रक्षा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। महाभारत यूँ तो भारत के महानतम ग्रंथों में से एक है, साथ ही साथ हमें अधर्म पर धर्म की विजय का संदेश भी देता है। महाभारत को बार बार पढ़ने पर कुछ न कुछ महाभारत में ऐसा मिल ही जाता है जिसे जानने की जिज्ञासा बार बार उत्पन्न होती है, जिनमें से कुछ प्रमुख हैं। क्यों कर्ण को सूर्यपुत्र होने के बाद भी दुर्योधन जैसा दुराचारी का साथ मिला? क्यों धर्म का साथ देने पर भी स्वयं श्री कृष्ण को वंश की समाप्ति का श्राप मिला? क्यों भीष्म पितामह को शैया पर अपने अंतिम दिन बिताने पड़े? ये सभी अपने जीवन का अधिकतम समय बिता चुके थे, परंतु उस महाभारत में एक पराक्रमी शूरवीर ऐसा भी था जिसने बहुत ही कम आयु में मृत्यु को अपने गले लगा लिया था। वो था अभिमन्यु। श्री कृष्ण ने अभिमन्यु को शिक्षा प्रदान की थी। वे उनके गुरु थे और अर्जुन अभिमन्यु के पिता। अभिमन्यु बचपन से ही शूरवीर थे। पांडवों के वनवास के समय अभिमन्यु माता सुभद्रा के साथ श्री कृष्ण के पास थे और वहीं उनकी प्रारंभिक शिक्षा हुई थी। अज्ञातवास में अर्जुन विराट नगर में थे, जहां वो राजकुमारी उत्तरा को नृत्य कला का अभ्यास कराते थे। वहीं उन्होंने अज्ञातवास पूर्ण होने पर अभिमन्यु के लिए राजकुमारी उत्तरा का हाथ मांगा था। अभिमन्यु और उत्तरा का एक पुत्र हुआ जिसका नाम था परीक्षित। कहते हैं परीक्षित भी अभिमन्यु की तरह ही महान थे। परीक्षित के जीवन काल में कलयुग कभी उन पर हावी नहीं हो पाया और परीक्षित की मृत्यु के साथ ही द्वापर का भी अंत हो गया। परीक्षित के पिता अभिमन्यु महाभारत के युद्ध के समय अल्पायु के ही थे और जब अर्जुन को युद्ध से दूर ले जाया जा रहा था, श्री कृष्ण ये जानते थे कि चक्रव्यूह की रचना को तोड़ते हुए आज अभिमन्यु वीर गति को प्राप्त हो जाएगा। ब्रह्मा जी के आदेश से चंद्रदेव के पुत्र को धरती पर अवतरित होना था और इस बात से चंद्रदेव बिल्कुल भी सहमत नहीं थे। वे नहीं चाहते थे कि उनका पुत्र इस धरती पर जन्म लेकर किसी भी प्रकार के दुख की प्राप्ति करे। सभी देवी देवताओं के अथक प्रयास के बाद भी चंद्रदेव ने किसी भी प्रकार की सहमति प्रदान नहीं की। देवताओं द्वारा उन्हें यह स्मरण कराया गया कि यह अधर्म के ऊपर धर्म की स्थापना के लिए युद्ध है। श्री नारायण का यह अवतार उसमें मुख्य भूमिका निभाने वाला है। इस महान कार्य में योगदान के लिए आप अपने पुत्र को उनकी सहायता के लिए धरती पर अवतरित होने दें। यह सुनकर चंद्रदेव ने हिचकिचाते हुए अपने पुत्र वर्चा को धरती पर अवतरित होने की आज्ञा प्रदान कर दी, परंतु चंद्रदेव की चार प्रमुख शर्तें थीं। उनकी पहली शर्त थी, मेरा पुत्र धरती पर अत्यधिक समय नहीं व्यतीत करेगा, क्योंकि वह देवपुत्र है तो वह स्वर्ग लोक जल्दी वापस आएगा और धरती पर अभिमन्यु के नाम से जाना जाएगा। चंद्रदेव की दूसरी शर्त थी, अभिमन्यु के पिता के रूप में अर्जुन को ही स्थान प्राप्त होगा, क्योंकि वो जानते थे कि अर्जुन एवं श्री कृष्ण नर एवं नारायण का ही अवतार है। नर एवं नारायण दो शरीर परंतु एक आत्मा थे। अर्जुन के पुत्र होने का मतलब था स्वयं नारायण का पुत्र कहलाना।
चंद्रदेव जानते थे कि सभी पांडव देवपुत्र हैं और सभी पराक्रमी हैं। यदि युद्ध किया गया तो सभी अपने पराक्रम से जाने जाएंगे और उसी के पराक्रम के बीच अभिमन्यु अपना पूर्ण प्रदर्शन नहीं कर पाएंगे। इसीलिए उन्होंने शर्त रखी कि युद्ध में अभिमन्यु सिर्फ उस दिन अपनी शूरवीरता का परिचय देंगे जिस दिन अभिमन्यु के अलावा और कोई युद्ध नहीं करेगा, और इस प्रकार वो बालक अपने पराक्रम की वजह से संपूर्ण जगत में विख्यात होगा। इसीलिए अभिमन्यु को युद्ध में सिर्फ उसी दिन प्रदर्शन करने का अवसर प्राप्त हुआ था जिस दिन अर्जुन को युद्ध भूमि से दूर ले जाया गया और उसी दिन चक्रव्यूह की रचना की गई, क्योंकि कोई भी चक्रव्यूह को भेदना नहीं जानता था, इसलिए सिर्फ अभिमन्यु ही उस दिन अपनी वीरता का प्रदर्शन कर पाए। चंद्रदेव की आखिरी शर्त थी, अभिमन्यु की मृत्यु के पश्चात अभिमन्यु के पुत्र परीक्षित को ही राज्यभार दिया जाएगा। अभिमन्यु अर्जुन के पुत्र थे, जबकि परंपराओं के अनुसार राज्य युधिष्ठिर के पुत्र को दिया जाना चाहिए था, परंतु क्योंकि चंद्रदेव की ये शर्त थी, इसलिए स्वर्गारोहण से पहले युधिष्ठिर ने राज्य का दायित्व अभिमन्यु के पुत्र परीक्षित को दिया। परीक्षित ने अपने राजा होने का दायित्व पूर्ण रूप से निभाया। यही सब वजह थी कि श्री कृष्ण चाहते हुए भी अभिमन्यु की सहायता नहीं कर पाए। अभिमन्यु के बहुत बार आग्रह करने पर भी कृष्ण ने उन्हें चक्रव्यूह से बाहर निकलना नहीं सिखाया, क्योंकि वे जानते थे कि वे चंद्रदेव के साथ वचनबद्ध हैं। चंद्रदेव की इन शर्तों की वजह से ही अभिमन्यु युद्ध में अकेले प्रदर्शन कर पाए और अपने पराक्रम और शूरवीरता का परिचय देते हुए अभिमन्यु वीरगति को प्राप्त हुए। अपने अंत समय में अभिमन्यु अकेले निहत्थे ही सात महारथियों से युद्ध कर रहे थे, जिसमें कर्ण, दुर्योधन, दुशासन, द्रोणाचार्य, कुलगुरु कृपाचार्य, शल्य और मामा शकुनी थे। अभिमन्यु हर व्यक्ति के लिए एक प्रेरणा है। इस योद्धा ने महाभारत के युद्ध में अकेले एक पूरे दिन उन सभी योद्धाओं को रोक कर रखा था जो अकेले कई कई सेनाओं के बराबर थे, और यही कारण है कि युद्ध पर लड़ते लड़ते वीर गति को प्राप्त हो गए। भगवान कृष्ण ये सब खड़े होकर देखते रहे, क्योंकि वे चंद्रदेव के साथ वचनबद्ध थे। दोस्तों, यही थी आज की कहानी। आ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और भैया शेयर ज़रूर कीजिए, क्योंकि शेयर करने से खुशियाँ बढ़ती हैं। और हाँ, प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपके कमेंट्स मुझे बहुत ज़्यादा उत्साहित करते हैं। नमस्कार, फिर मिलते हैं एक नई कहानी के साथ।